नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में Micromax in Note 2 vs Infinix Hot 12 Pro का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो In Note 2 में 6.3 इंच जबकी Hot 12 Pro में 6.46 इंच की लेंध मिलती है विद की बात करें तो In Note 2 में 2.93 इंच जबकी Hot 12 Pro में 2.98 इंच की विद मिलती है बात करें थिकनेस की तो दोनों फोन में सेम ही 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हे वेट की तो, इनos 2 में 205 ग्राम्स, जबकी होट 12 प्रो में 191 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कुमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, in Note 2 में AMOLED जबकी Hot 12 Pro में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio in Note 2 में 20 रेशियो 9 जबकी Hot 12 Pro में 20.5 रेशियो 9 मिलता है Display Size की बात करें तो, in Note 2 में 6.43 इंचर्स जबकी Hot 12 Pro में 6.6 इंचर्स मिलती है Display Resolution, in Note 2 में 1080 by 2400 और, Hot 12 Pro में 720 by 1612 मिलता है Screen to Body Ratio, in Note 2 में 84.02 प्रतिशत जबकी Hot 12 Pro में 84.61 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, in Note 2 में 409 प्रति इंच जबकी Hot 12 Pro में 266 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशता है की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा Features Camera की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, in Note 2 में 4 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Hot 12 Pro की बात करें तो इसमें 2 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखिर में Depth Lens देखने को मिलता है बात करें विडियो Camera की तो, in Note 2 में 8 Different Type के Features मिल जाते है और Hot 12 Pro की बात करें तो उसमें 7 Different Type के Features मिल जाते है अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अई अब बात करते हैं हाद्वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफरमेशन देखते हैं हाड़वेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो, इन Note 2 में Mali G76 MC4 जबकी Hot 12 Pro में Mali G57 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो, इन Note 2 में MediaTek Helio G95 और Hot 12 Pro में Unisoc T616 मिलता है। बात करें RAM की तो, इन Note 2 में 4GB की RAM मिलती है जबकी Hot 12 Pro में 2 variant देखने को मिलता है। जिसमें 6GB, 8GB RAM मिल जाती है। बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, इन Note 2 में 64GB की storage मिलती है जबकी Hot 12 Pro में 2 variant देखने को मिलता है। जिसमें 64GB, 128GB storage मिल जाती है। expandable memory दोनों phone में up to 256GB है। ओपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो, इन Note 2 में Android V11 जबकी Hot 12 Pro में Android V12 देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो, दोनों phone में 5000mAh देखने को मिलती है। अई अब main feature को देखते हैं। colors की बात करें तो, दोनों phone में सेम ही, दो colors option देखने को मिलते हैं। सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, इन Note 2 में एक ही variant देखने को मिलता है। जो की 4GB RAM 64GB Storage के साथ 12,490 रूपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Hotwell Pro की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं। जो की 6GB RAM 64GB Storage के साथ 10,999 रूपीस, 8GB RAM 128GB Storage के साथ 11,999 रूपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो, Micromax in Note 2 में 8, फाइदे और 1, नुकसान देखने को मिलता है। जबकि बात करें Infinix Hotwell Pro की तो उसमें 8, फाइदे और 5, नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो, डिस्प्ले में InNote 2 आगे है, में कैमरा में Hot 12 Pro आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है, परफोर्मेंस में InNote 2 आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें, शाउमी Poco M2 Pro है, दुसरा Realme 7 है, तीसरा Infinix 08i है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Oppo F17 Pro है। और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना।